तो ये हमारे सामने आप देख पा रहे होंगे एक वॉच है, घड़ी है जो कि पूरी तरह से बंद है। दोस्तों मैं इसको ठीक करना सिखाऊंगा आपको, आप हमारे साथ बने रहिए। चलिए फ्रेंड्स, हम सेल को निकाल लेते हैं बाहर। ये दोस्तों मैंने सेल को बाहर निकाल लिया है। अब दोस्तों इसे हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि हमारे सेल में कितने वोल्ट आ रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको डीसी पे 20 वोल्ट की रेंज पे सेट कर लिया है मल्टीमीटर को। और इसमें हम एक टेस्टिंग पराट लगाते हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये हमारा 1.42 वोल्ट सेल दिखा रहा है, यानी हमारे सेल की हालत बिल्कुल अच्छी है, अच्छी कंडीशन में हमारा सेल है। फिर भी हमारी घड़ी जो है चल नहीं रही है। ये देखिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, मैं आपको इसको ठीक करना दिखाता हूँ कि कैसे आप इसे बहुत ही आसानी से ठीक कर पाएंगे। तो इसको हम सबसे पहले इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए दोस्तों इसके सभी हम फटाफट <clears throat> इसको ओपन कर लेते हैं और उसके बाद में आपको दिखाते हैं कि कैसे इसको हमें ठीक करना है। दोस्तों इसमें सिर्फ दो ही काम करने होते हैं और इन दो कामों से आपकी घड़ी बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो हम लास्ट में आपको बताएंगे कौन से आपको दो काम करने हैं। तो चलिए दोस्तों, हमारी घड़ी ओपन हो चुकी है। अब दोस्तों इसकी सारी जो सुइयां लगी हुई हैं इनको एक एक करके सबको बहुत ही आसानी से हम बाहर निकाल लेंगे। निकालने के बाद दोस्तों सारी सुइयों को इसके सेंटर में जो आप ये देख रहे हैं स्क्रू, ये जो दोस्तों नट बोल्ट लगा हुआ है, इसको घुमा करके हमें ओपन करना होगा, जिससे हमारी मशीन पूरी बाहर निकल आएगी। ये देखिए दोस्तों, मशीन हमारी बाहर आ चुकी है। अब इस मशीन को ओपन करना है। पहले इसकी हम सील को हटा देंगे और इसके साइड में दो लाक लगी होती हैं, इन लाक को आपको बहुत आसानी से रिमूव करना है ताकि टूटने ना पाएँ और आपकी मशीन इस तरह से ओपन हो जाएगी। दोस्तों खोलते समय आपको ध्यान रखना है कि आपके गियर जो भी इसमें लगे हुए हैं उनको जैसे आप निकालें ठीक उसी तरह से लगा दें, अन्यथा आपकी घड़ी जो है काम नहीं करेगी। दोस्तों इसकी खराबी का मुख्य कारण जो है इसकी पीसीबी है। इसमें दोस्तों यहाँ पे जो हमारे बैटरी के कनेक्शन होते हैं, यहाँ पे दोस्तों इसमें कार्बन आ जाता है। तो इस स्थान को आपको साफ़ करना है, क्लीन करना है और कुछ भी घड़ी के अंदर आपको नहीं करना है। और इसको आप ठीक से क्लीन करने के बाद बंद कर देंगे और आपकी घड़ी चालू हो जाएगी। अब दोस्तों जैसे आपने इसके सारे पार्ट एक एक करके निकाले थे, ठीक हम उसी तरह से इसको लगा देंगे और इसको लगाने के बाद बंद कर देंगे। दोस्तों मैंने इसके सारे पार्ट्स लगा लिए हैं। अब इस हम ढक्कन को, कैप को पीछे से बंद कर देंगे, जिससे हमारी घड़ी एकदम लॉक हो जाएगी, फिट हो जाएगी। अब फ्रेंड्स इसे हम इस फ्रेम में लगा के टाइट कर लेंगे। जैसे हमने ओपन किया था ठीक उसी तरह से हम इसको बंद कर देंगे।
दोस्तों इसमें हम सेंटर वाला नट बोल्ट लगाने के बाद में इसमें हम सारी सुइयों को एडजस्ट कर लेते हैं और फिर हम इसमें अपना शीशा लगा देंगे। और इसके सारे जो स्क्रू मैंने जिस तरह से ओपन किए थे सारे स्क्रू हम टाइट कर लिए हैं। ये आप देख पा रहे होंगे घड़ी हमारी एकदम रेडी हो चुकी है। अब हम इसको टेस्ट करेंगे और आपको दिखाएंगे। दोस्तों मैंने इसमें सेल डाल दिया है और आप ये देख पा रहे हैं कि घड़ी हमारी ओके हो चुकी है। इस तरह से फ्रेंड्स आप अपनी भी ख़राब घड़ी को ठीक कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर दोस्तों आप नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।